Hello friends, welcome back again in E notes. तो बहुत दिन बाद मैं ic engine के लिए एक टॉपिक अधूरा छूट गया था, उसे कंप्लीट करूँगा यहाँ पे। अम, सबसे पहले तो सॉरी बोलना चाहूँगा कि मैं ic engine का notes according to CBCS pattern आपके लिए अवेलेबल नहीं करा पाया। एक्चुअली जो नोट्स मेरे पास हैं, जो मेरा खुद का नोट्स हैं, बहुत खिचपिच टाइप का है, ठीक है, उसे मैं ही समझ सकता हूँ और कोई नहीं समझ सकता, तो मैं क्यों उसको डालूँ फालतू में, अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं आ, ये डिजिटल बुक बना रहा था, तो उसका पीडीएफ मैं आपको अपलोड कर रहा हूँ, बट ज़्यादा नहीं बना है, सिर्फ बहुत ईजी लेवल का बनना है, तो मैं यहीं तक है, ठीक है। तो आ, जितना हो सकता है मैं आगे आपको करूँगा यहाँ पे, बट फ़िलहाल तो हमारे पास इतना ही है, मैं इससे ज़्यादा अपलोड नहीं कर पाऊँगा, रियली ट्रस्ट मी। तो मेन टॉपिक पे आते हैं। हाँ, process take place in an ic engine, ठीक है, कौन कौन से प्रोसेस होते हैं हमारे ic engine में। हमने इससे पहले देखा था external combustion engine, internal combustion engine, उसके पार्ट्स, इंजन के पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, ये सब हमने देखा था, ठीक है, कहाँ यूज़ होते हैं, कितने टाइप का इंजन होता है। नाउ इस लेक्चर में हम देखेंगे कि हमारा जो पर्टिकुलर ic engine पे बात कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ ic engine पे बात कर रहे हैं, एक्सटर्नल इंजन की नहीं, सिर्फ ic engine की बात कर रहे हैं। यहाँ पे आ, हम इंजन के अंदर की बात कर रहे हैं, इंटरनल कंबसन इंजन, ठीक है। वहाँ पे हम सब जानते हैं कि चार प्रोसेस होता है, that is suction, compression, expansion and exhaust, ठीक है। सक्शन मीन्स हमने इंजन क्या किया, हमारा बाहर के एटमॉस्फेयर से एयर को शक किया अंदर की ओर, ठीक है, जब हमारा पिस्टन नीचे जाएगा तब। कंप्रेशन, जो एयर अंदर हमने लिया है उसको पिस्टन क्या किया, कंप्रेस किया, ठीक है। एक्सपेंशन, जब वो आपने एयर को कंप्रेस किया विथ फ्यूल, तब आपका आपने फिर स्पार्क प्लग से या फिर हाई प्रेशर से आपका बर्न हुआ, तो फिर उससे कारण जो एनर्जी हमारे पूरे पिस्टन मूवेबल पार्ट पे लगेगी, तो इंजन के सारे पार्ट पे वो जो जल कंबसन होगा, सारे पार्ट पे इंजन के हर जगह जो भी उसके अंदर वहाँ पे उसकी एनर्जी लगेगी। बट वहाँ पे मूवेबल पार्ट क्या है, ओनली पिस्टन है जो मूव हो सकता है, तो उस पर जो जब एनर्जी लगेगी तो वही सिर्फ मूव होगा, तो वो मूव हुआ मीन्स एक्सपेंड हुआ। फिर एग्जॉस्ट, फिर जो हमारा बचा हुआ एनर्जी है through fly wheel, fly wheel opposite, फिर उसको ट्रांसफ़र करेगा पिस्टन को, तो पिस्टन फिर ऊपर की ओर जाएगा, फिर क्या करेगा, जो वहाँ पे कंबसन गैस पार्टिकल होंगे उसको बाहर की ओर निकाल देगा। ये हमारा मेन चार टॉपिक है, ठीक है। आगे देखते हैं। ये देखो, जैसे आपको ये प्रोसेस दिख रहा होगा, ये पहला प्रोसेस जो यहाँ पे दिख रहा है, ये क्या हो रहा है यहाँ पे, सक्शन। देखो एयर फ्यूल मिक्सचर, ये, ये हमारा इनलेट वॉल्व ओपन हुआ, यहाँ से मेरा एयर फ्यूल मिक्सचर पिस्टन के अंदर आया, देखो पिस्टन यहाँ नीचे की ओर जा रहा है, ठीक है। अब फिर सेकंड में देखो, सेकंड में क्या हो रहा है, ये हमारा ये बंद हुआ, इनलेट वॉल्व बंद हुआ, बंद हुआ और हमारा पिस्टन क्या अप हो रहा है, क्या कर रहा है, कंप्रेस कर रहा है एयर को, एयर फ्यूल मिक्सचर को। Now next, ये देखो जब पिस्टन एकदम ऊपर की ओर गया तो यहाँ पे क्या हुआ, कंबशन हुआ, हमारे जो फ्यूल थे फ्यूल यहाँ पे बर्न हुआ, ठीक है, इग्नाइट हुआ, बर्न हुआ। तो उससे जो एनर्जी है पूरे इंजन के बॉडी पे तो लगेगा, इंजन के बॉडी तो मूव हो नहीं सकता, क्या मूव हो सकता है, ओनली पिस्टन मूव हो सकता है। तो पूरा का पूरा एनर्जी हमारा पिस्टन पे लगा, तो पिस्टन पे एनर्जी लगा तो पिस्टन हमारा मूव हुआ। जब पिस्टन मूव हुआ ड्यू टू कंबशन के कारण, फिर क्या हुआ, फ्लाई व्हील के कारण जो स्टोरिंग एनर्जी को रिस्टोर किया दोबारा पिस्टन को, पिस्टन जब हमारा जैसे ऊपर गया तो हमारा ये देखो एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हुआ और यहाँ का जो भी हमारा बर्न पार्टिकल थे सारे के सारे बाहर हो गए। यही हमारा फोर स्ट्रोक साइकिल का काम है। क्या फोर स्ट्रोक क्यों बोल रहे हैं, फोर प्रोसेस हो रहा है, suction, compression, expansion and exhaust. Okay, ये देखो कैसे काम कर रहा है। पार्ट वन पे इनटेक स्ट्रोक, जो वन पे दे-, देखना, जैसे वन पहुंचे कोई इनटेक आया, टू ये बर्न हुआ, ये फ्यूल बाहर हो गया, ठीक है, समझ में आ रहा ना। स्काई ब्लू कलर से मीन्स एयर फ्यूल अंदर आ गया, yellow colour means air compress हो रहा है, थर्ड मीन्स बर्न हुआ, फोर्थ मीन्स एग्जॉस्ट कर बाहर हुआ, ठीक है। ये देखो आप ध्यान से देखो, यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी नॉमेनक्लेचर में आते हैं, कौन-कौन से हमारे मेन नॉमेनक्लेचर है जो न्यूमेरिकल के लिए काम आएगा। That is first है हमारा सिलेंडर बोर, जिसको हम डी से डिनोट करते हैं। क्या होता है cylinder bore? The nominal inner diameter of working cylinder is called as cylinder bore. It is denoted by the letter D and is usually expressed in M M. जो इनर, मैं आगे एक्चुअली आपको डायग्राम दिखे, दिखेगा वहाँ पे सब समझा दूंगा, ठीक है। फिलहाल आप ये देख लें। Now piston area, the area of circle of diameter equal to the cylinder bore is called as piston area. It is denoted by the letter A and is expressed in centimeter square. Now stroke, जिसे डिनोट करते हैं एल से, the nominal distance through which the piston move between the successive reversal of its direction of motion is called the stroke. It is denoted by the letter L and usually expressed in mm. Stroke means the हमारा TDC से BDC आया या BDC से TDC गया, तो एक स्ट्रोक कंप्लीट होता है, that is my stroke. Okay, now stroke to bore ratio important है, L upon D, stroke, stroke to bore ratio. The ratio is an important parameter in classifying the size of engine. ये इंजन की साइज बताता है। अगर आपका bore, cylinder bore less than आपका, um, स्ट्रोक से हुआ, it is called under square engine. When D is equal to L, it is called square engine. When D is greater than L, it is called an over square engine.
नेक्स्ट है हमारा dead centre, top dead centre, bottom dead centre. अब डेड सेंटर क्या होता है पहले ही देखते हैं। The position of working piston and the moving part which are connected to it. So when the piston motion is reversed at the, uh, either end of stroke is called the dead center. There are two dead center in an engine. They are top dead center and bottom dead center. ठीक है, मीन्स मीनिंग समझ में आया? जो जो मूव, uh, पिस्ट-, इंजन के अंदर जो मूवेबल पार्ट है that is my piston, जो कनेक्टिंग रॉड से कनेक्ट है थ्रू क्रैंकशाफ्ट। ठीक है, तो जब हमारा पिस्टन एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पे जाता है, फिर उस पोजीशन से रिवर्स अपने पोजीशन पे आता है, तो ये जो प्रोसेस है ये स्ट्रोक कहलाता है। तो वो जो चेंज, चेंज है that is my dead centre. Upper, uh, high सबसे जो ऊपर गया, जो, uh, जहाँ तक मैक्सिमम उसकी, uh, लिमिट है ऊपर जाने की, that is top dead centre, और सबसे मिनिमम जो नीचे जाने की, uh, पिस्टन का, that is bottom dead centre. पढ़ लें। Top dead centre TDC, it is the dead centre when the piston is farthest from the crankshaft. It is denoted as TDC for vertical engine and inner dead center IDC for horizontal engines. Okay, and bottom dead center BDC क्या है? It is a dead center when the piston is nearest to the crankshaft. Nearest to the crankshaft के जितना पास हो सके उतना पास। मीन्स BDC क्या है हमारा इंजन का नीचे वाले पार्ट में जब हमारा पिस्टन होगा that is BDC. It is denoted as BDC for vertical engine and outer dead center for the horizontal engine. Next है हमारा, ये देखो, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे बोर, ये जो इनर डायमीटर है, nominal diameter of the engine, inner, inner, uh, nominal inner diameter of the engine is called bore. Okay, process 1 जो दिखा रहा है that is TDC, और 6 पे क्या है बीडीसी। ठीक है, ये है मैक्सिमम पिस्टन जाने का और ये मिनिमम पिस्टन, इससे नीचे जा नहीं सकता और इससे ऊपर जा नहीं सकता। ये जो गैप होता है, ये गैप को क्या बोलते हैं, that is clearance. Clearance बोलते हैं गैप जो रहता है ऊपर में, जहाँ पे हमारा फ्यूल थोड़ा वहाँ पे बर्न होता है जहाँ पे। ठीक है, now displacement और स्वेप्ट वॉल्यूम क्या होता है? स्वेप्ट वॉल्यूम या फिर डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं जिसे हम, the nominal volume swept by the working piston when traveling from one dead center to other is called the displacement volume. It is denoted by VS and expressed in cubic centimeter CC. इसका मतलब क्या, वही देखो, जब हमारा पिस्टन BDC से TDC की ओर जाएगा और TDC से BDC की ओर, अ, की ओर आएगा, तभी ये जो वॉल्यूम कवर किया है that is जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया है उसे हम बोलते हैं स्वेप्ट वॉल्यूम। और फॉर्मूला क्या होता है, ये देखो, स्वेप्ट वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, VS that is swept volume is equal to area into length. जो लेंथ है TDC से BDC, BDC तक का, और एरिया क्या है, इनर, अ, डोम-, नॉमिनल डायमीटर लेके एरिया निकाल लेना pi by four D square, where area is equal to pi by four into D square और ये इंटू लेंथ। ठीक है, ये pi by four D square ये टोटल एरिया हुआ, इंटू लेंथ कर दोगे तो ये, ये निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा मिस्टेक है, देख लेना। अ क्यूबिक कैपेसिटी और इंजन कैपेसिटी क्या होता है, that is CC जिसको आप बोलते हो, ठीक है। क्या होता है, the displacement volume cylinder multiplied by the number of cylinder in the engine will give cubic capacity और इंजन कैपेसिटी। आप बोलते हो ना आपकी गाड़ी का इतना सीसी है, आपकी गाड़ी, मेरे गाड़ी का इतना सीसी है, वो सीसी क्या है एक्चुअली, एक क्यूबिक कैपेसिटी, आपकी इंजन की कैपेसिटी कितना है वो बताता है। तो क्या होता है, जो आपका स्वेप्ट वॉल्यूम है टीडीसी से बीडीसी तक जो डिस्प्लेसमेंट है, जो स्वेप्ट वॉल्यूम है, उसमें जब आप अपना कितना नंबर ऑफ आपका पिस्टन यूज़ हो रहा है आपके इंजन में मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका सीसी निकल आता है। देखो ये सीसी, ठीक है, क्या होता है, swept volume into K, K where K is the number of cylinder. Okay, now clearance volume, clearance volume क्या है? Clearance volume the nominal volume of the combustion chamber above the piston, जो मैंने आपको बताया था, जो nominal volume of combustion chamber above the piston when it is at top dead center is known as clearance volume. It is denoted by VC and expressed in cubic centimeter. जब हमारा पिस्टन टीडीसी पे होगा, जब हमारा पिस्टन टीडीसी पे होगा तो थोड़ी ये देखो ये टीडीसी पे है, थोड़ा सा गैप बचा हुआ है, ये जो उसके, अ, टीडीसी पे पहुँचने के बाद पिस्टन के ऊपर का जो गैप है that is clearance volume और क्लियरेंस, ठीक है। Now next है कंप्रेशन रेशियो आर. ये आपने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा होगा क्या होता है कंप्रेशन रेशियो, तो हम देख लेते हैं यहाँ भी, इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल्स के लिए। It is ratio of total cylinder volume when piston is at bottom dead center to the clearance volume, ठीक है। It is denoted by letter R और total cylinder volume is equal to swept volume plus clearance volume. जो आपका स्वेप्ट वॉल्यूम है, जब आपका पिस्टन बीडीसी से टीडीसी तक आया है, that is swept volume, और जब उसके ऊपर का जो बचा हुआ है that is clearance है, तो जब swept volume plus clearance volume करोगे तो क्या हो जाएगा, total cylinder volume divided upon clearance volume कर दोगे तो आपका निकल जाएगा कंप्रेशन रेशियो। देखो R is equal to clearance volume plus swept volume divided upon V C clearance volume, और इसे लिखते हैं हम लोग one plus V S upon V C, that is the compression ratio. अब कुछ कंप्रेशन रेशियो के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट टर्म में डिस्कस करते हैं। As compression ratio increases the thermal efficiency increased, means आपका जब कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज होगा तो मीन्स थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी, इंजन की एफिशिएंसी इंक्रीज होगी। But it also lead higher peak pressure and temperature, ठीक है, बट उसके लिए हायर पीक प्रेशर और टेम्परेचर होना चाहिए। The upper limit of compression ratio is therefore fixed by strength of cylinder bearings and other parts whose stresses are determined by peak values of mechanical and ther- uh, thermal loading. Large marine engine use compression ratio of 12 to 14, whereas medium speed engine use compression ratio of 16. Lifeboat diesel engine, which needs good starting ability even in cold climate, have compression ratio of 20. Now engine, हम जानते हैं दो टाइप का हमारा मेन इंजन होता है, थियोरेटिकल इंजन और actual engine. Theoretical engine air standard cycle, ideal engine जिसे हम बोलते हैं, एयर स्टैंडर्ड साइकिल जो हमने थर्मोडायनेमिक का लास्ट यूनिट पढ़ा था। और एक्चुअल इंजन क्या है, जो हम देखते हैं हमारे गाड़ियों में जो लगा लगा होता है। थियोरेटिकल इंजन मीन्स जो आप थियोरेटिकली रिसर्च करते हो, मीन्स आप फॉर्मूला लगा लगा के पूरा रिसर्च करके लाए हो आंसर कि हाँ ऐसा है, बट जब आप उसे एक्चुअल में देखते हो तो कुछ अपोजिट ही होता है, कुछ ना कुछ लॉस होता ही है, ठीक है। तो ये एक्चुअल इंजन और थियोरेटिकल इंजन। अब एक क्वेश्चन हमारा बन सकता है, why we study air standard cycle. आप एयर स्टैंडर्ड साइकिल क्यों पढ़ते हो, बल्कि वो तो लगभग एक्चुअल के हिसाब से तो गलत ही है ना, क्यों पढ़ते हैं? देखें यहाँ पे, air standard cycle state a cycle been using air in it as a fuel. Air standard cycle में जो फ्यूल हम यूज़ करते हैं वो फ्यूल हमारा क्या होता है, एयर होता है। We study standard as air because air is the fluid which can be study more easily than any fluid. समझ में आ गया? In air standard cycle you have to study about its efficiency, its power and its overview only. But if you study fluid as petrol, diesel or other sus-, uh, substance, you have to study more than its efficiency, its power. Okay, so you must knowledge about fuels, octane number, its properties. You have to calculate it to get the efficiency. So as the mechanical auto, automobile engineer, you only considered air as a fuel. So air standard cycle take place. इसका मतलब क्या हुआ, देखो एयर स्टैंडर्ड साइकिल में जो हमारा फ्यूल होता है एयर यूज़ करते हैं। क्यों एयर यूज़ करते हैं? इसलिए एयर यूज़ करते हैं क्योंकि एयर में हमें प्रॉपर्टीज़ एयर का ज़्यादा कुछ चेंजेस पत, नॉर्मली पता रहता है, ठीक है, कुछ है ही नहीं तो क्या पता होगा। हम एयर, अ, में ईजिली एफिशिएंसी पता कर सकते हैं, पावर पता कर सकते हैं। बट आप किसी फ्यूल की बात कर रहे हो, फ्लूइड की बात करो तो अलग अलग फ्लूइड हुआ, अलग अलग प्रॉपर्टीज़ होगा। अब उसकी ऑक्टेन होगी, उसकी सीटेन होगी, उसकी थर्मल प्रोडक्टिव, उसका पोर पॉइंट, उसका, अम, अ, क्या बोलते हैं, cold point, pour point, fire point, ये सब पूरा जानकारी आपको होना चाहिए। तब जब ये सब पता होगा आपको, तब उसकी आप एफिशिएंसी और पावर निकाल पाओ कि ये फ्लूइड आपका कितना दे पाएगा। बट एयर में ऐसा कुछ नहीं है, आप डालो एयर, आपका काम करना चालू हो गया। तो एयर स्टैंडर्ड साइकिल में हम इसलिए इसलिए एक्चुअली हम एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ते थे। और मेन रीज़न क्या है हमारे एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ने का, हम जो एक्चुअल इंजन जो बनाते हैं उसको कंपेयर कराते हैं हमारे एयर स्टैंडर्ड साइकिल से, क्योंकि एयर स्टैंडर्ड साइकिल की एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट होती है, हमने थ्योरेटिकल पढ़ा, बट हमारा जो नॉर्मल जो फ्लूइड पे आप जो चलाते हो उसकी एफिशिएंसी उतनी अच्छी नहीं मिलती है। तो हम कोशिश करते हैं कि उसकी एफिशिएंसी बढ़ाने की, बट किसके कंपेयर में, एयर स्टैंडर्ड साइकिल के कंपेयर में। आपकी एफिशिएंसी ट्वेंटी परसेंट आ रही है, आप उसको एटी करोगे, किसके कंपेयर में, एयर स्टैंडर्ड के साइकिल के कंपेयर में। उसका हंड्रेड है तो आप हंड्रेड तक क्यों नहीं पहुंच पा रहे हो, क्यों आप कम हो? तो आप कंपेयर कर रहे हो एयर स्टैंडर्ड साइकिल से कि हम उसके बराबर तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो हम सिर्फ कंपेयर करने के लिए पढ़ते हैं air standard cycle. Next question बनता है हमारा, what is the difference between an actual cycle and air standard cycle? There are many difference between this, uh, two as following. Working fluid considered as air in air standard cycle, but in actual there is always mixture of air and fluid. ठीक है, because of air is considered as ideal, there is a heat capacity value like CP and CV are standard for air, but it change in actual cycle. जो हमारा CP होता है, CV होता है, ठीक है, ये सब हमारा एयर स्टैंडर्ड साइकिल के लिए, पर्टिकुलर एयर के लिए हमें पता होता है नॉर्मली एक ही दो पॉइंट। बट जब हम फ्यूल की बात करते हैं, एक्चुअल साइकिल में बात करते हैं, तो वहाँ पे एकदम अलग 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 टाइप पे अलग अलग सी पी सी वी हमारा होता है, ठीक है। Also C P and C V changes with temperature in actual but taken as ideal in air standard cycle. In air standard cycle we assume cylinder as insulated, but in actual there is heat transfer. Air standard cycle में हम पढ़ते हैं कि हमारा कोई लॉस नहीं हो रहा है, हमारा जो हम एनर्जी दे रहे हैं वही एनर्जी हमारा बन के निकल रहा है। बट एक्चुअल में ऐसा होता है क्या? बिल्कुल नहीं। एयर एनर्जी हमारी लॉस होती है in the form of heat. There is loss of work because of friction and because of leakage in actual, but in air standard it's neglected, neglected. Air standard cycle में आप जो फ्रिक्शन की बात करते हो, जो लीकेज की बात करते हो, फ्लूइड है तो नॉर्मली कुछ भी लगा लो <coughs> फ्लूइड लीक होना ही है। बट एयर के टाइम में क्या हम कहते हैं कि ये सब नॉर्मल निगलेक्ट कर देते हैं, कोई लीक नहीं हो रहा है, कोई हमारा, अ, फ्रिक्शन नहीं हो रहा है, तब तो हमारा एफिशिएंसी एयर स्टैंडर्ड का हंड्रेड निकलता है। जब हम ये सब हम लोग एक्चुअल में कंसिडर करते हैं कि नहीं भैया जो आप फ्लूइड यूज़ कर रहे हो तो उसका फ्रिक्शन होगा, उसमें लीकेज होंगे, तो उसके कारण आपका लॉस होगा। तो मेन रीज़न ये सब था, ठीक है। And the last one is type of air standard cycle. Carnot cycle, Otto cycle, diesel cycle, dual cycle, Brayton cycle, Stirling cycle, Ericsson cycle, Lenoir cycle and Atkinson cycle. ये सारे साइकिल्स जो हैं हम पढ़ चुके हैं एक्चुअली थर्मोडायनेमिक में। अब चार पांच हमने पढ़ा है, ब्रेटन साइकिल तक हमने पढ़ा है, बाकी जो चार हैं ये हाई लेवल स्टडी है, तो हमें इतना जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नॉर्मली ये आप पढ़े हो इसलिए इसके बारे में कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमारा ये, अ, लेक्चर जो मेन था एंड होता है। बाकी मैं कोशिश करूँगा अगला लेक्चर आपके सामने जल्द से जल्द लाने का।
ठीक है। तो thank you for watching this video, please like and share it and don't forget to subscribe it.